गाइस मार्केट में काफी सारी कंपनी लिस्टेड है और ये जो निउस निकल के आ रही है वो किसी पर्टिकुलर स्टॉक के उपर बहुत ज्यादा इंपक्ट डालने वाली है यहाँ पर आप लोग देख सकतो दुनिया भर के आस्मानों में दहारेगा अपना तेजस आखिर अपना तेजस एक अपना पन जुड़ा हुआ है मिनिस्ट्री ओफ डिफेंस के अंतरगत आने वाली हिंदुस्तान एरोनेटिक्स लिमिटेड एचेल लडाकु बिमान बनाती है और इसकी डिमांड अभी इतनी बढ़ती जा रही है करेंटली ये निउस निकल के आई है लग लगबग हम टू वीक में बात करें तो टू वीक में इस स्टोक ने लगबग 15 प्रतिसत 20 प्रतिसत की ग्रोथ दिखाई है और डेफिनेटली अभी आगे इसके और ग्रोथ दिखाने के चांसे से बिकॉज ये निउस हम लोगों को क्लियरली बता रही है भारत के फाइटर ज इस फाइटर जेट दरा साही हो गए थे यानि कि उस टाइम लडाकु विमान में GPS तक गाइस नहीं होते थे और उस वजा से जो हमारा लीडर विलियम ग्रीन भारत की वजा पाकिस्तान में लेंड कर गए थे और उस टाइम भारत दूसरे देशों से इस पाइटर जेट को ख लिमिटेट के लिए तो यहाँ पे सारी डेटिल्स दी गई है इसमें यहाँ पे थोड़ा सा जो मैन मक्सद है वो हम लोग थोड़ा सा क्लियर कर लेते हैं यहाँ पे तेजस की हिस्टरी के बारे में बताया है कि तेजस का सफर किस प्रकार रहा कैसे इसकी आखिर इस पेसलि तो 13.2 मीटर यह लंबा होता है यदि वेट की बात करें लगबग 6,508 किलो का यह हमारा लडाकू बिमान है बाकी यहाँ पे आप लोग हाइट, विंग स्पैन सारी चीज़ें देख सकते हो तो यह कुछ स्पेसिलिटीज है जिसकी वजा से अन देश भारत के इस लडाकू बि देगा नहीं बलकि बेचेगा इस बात की जानकारी सुक्रवार यानि की 5 अगस्त को संसद में रक्षा राजमंत्री अजयवट ने दी जो की अभी मार्केट में न्यूज आ चुकी है तो डेफिनेटली इसका जो इंपेक्ट है वह हिंदुस्तान एरोनेटिक्स लिमिटेड यानि की HL के सेर प्राइस के उपर डेफिनेटली पढ़ने वाला है तो आप लोगों को इस सेर को रडार में रखना है और प्राइस एक्षन देखके आप यहाँ पर अपनी पोजिशन क्रियेट कर सकते हो तो यहाँ पर वही सारी चीज़ों को क्लियर किया है तो मैंली यहा असर हम लोग यहाँ पर प्राइस पर क्लियरली देख पा रहे हो गाईस जब भी कोई मार्केट में न्यूज आना होता है उससे पहले प्राइस पर उसका असर डेफिनेटली दिख जाता है और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो लगातार HL का सेर एक अच्छा कर रहा है औ और यहाँ पर बार बार डिप लेकर दें higher high जो है बनाते चल रहा है यदि आप लोग देखोंगे पिछले one month में इसके return की तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो यदि हम लोग देखें अप्रेल मई से यदि हम लोग यहाँ पर देखें तो अप्रेल मई से guys यदि हम लोग इसके return की बात करें तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो लगबग 37% के return इसने दिखा हैं जो कि अपने आप में एक बहुत अच्छी return है यदि short term है और यहाँ से भी उपर जाने के काफी ज़्यादा chances है यह बहुत अच्छी news है कि काफी सारे देश fighter jet जो है खरीदना चाहरे है यदि HL को order मिलेगा, काम मिलेगा, profitability बढ़ेगी तो सारी चीज़ें जो है अच्छी तरीके से चलेगी स्वासा करता हूँ इस news के ऊपर आप लोग अपना focus करोगे, so thank you so much वीडियो देखने के लिए, thanks for watching and bye bye